नमस्कार दोस्तों, Johnson and Johnson अभी लैटिन अमेरिका में अपनी जो वैक्सीन है इसके फेज़ थ्री ट्रायल स्टार्ट करने वाली है। तो लैटिन अमेरिका में ये कहाँ अपनी ट्रायल स्टार्ट करने वाली है और इस वैक्सीन का जो प्रोडक्शन है इंडिया में भी होने वाला है, तो इंडिया में इसका प्रोडक्शन कहाँ होगा इसके बारे में आगे हम वीडियो में बात करेंगे। आपका स्वागत है doctor Prashant More health tip channel पे। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आखिर तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, जो Johnson and Johnson की वैक्सीन है ये फेज़ वन और फेज़ टू में सक्सेसफुल पाई गई है, ये सेफ है और इसने अच्छे एंटीबॉडीज़ बनाए हैं। तो दोस्तों, इसके जो फेज़ वन और फेज़ टू था इसमें एक हज़ार वॉलंटियर्स पे इसकी टेस्ट की गई थी, तो इसमें सेफ और इफेक्टिव पाई गई। यूएस गवर्नमेंट में इसको वन बिलियन डॉलर्स की फंडिंग की है और ये जो Johnson and Johnson है लगभग साठ हज़ार लोगों पे अपने फेज़ थ्री ट्रायल्स करने वाली है। इसके फेज़ वन और टू ट्रायल्स यूएसए और बेल्जियम में हुए थे और अभी फेज़ थ्री ट्रायल्स यूएसए में होने वाले हैं। ये जो Johnson and Johnson की वैक्सीन है इसके फेज़ थ्री ट्रायल जो है ये लैटिन अमेरिका में भी स्टार्ट होने वाले हैं। लैटिन अमेरिका में जैसे चिली, अर्जेंटीना और पेरू, यहाँ ऑलरेडी इन्होंने जो वॉलंटियर्स है उनका रिक्रूटमेंट शुरू किया है और अभी ब्राज़ील, कोलंबिया और मेक्सिको यहाँ अभी ये वॉलंटियर्स रिक्रूट करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, लैटिन अमेरिका में जो है केसेस काफ़ी बढ़ रहे हैं कोरोना वायरस के, इसकी वजह से वहाँ अभी बीस हज़ार लोगों को रिक्रूट किया जा रहा है। तो दोस्तों, ये जो Johnson and Johnson की वैक्सीन है इसका टाइप हुआ है Hyderabad based Biological E company से और Johnson and Johnson की जो खुद की कैपेसिटी है वैक्सीन बनाने की वन बिलियन डोसेस की है और इसके जो रिजल्ट्स है ये आने वाले हैं इस साल के अंत तक। इस महीने में अभी इसकी फेज़ थ्री ट्रायल शुरू होने वाली है और इसके जो फेज़ थ्री के नतीजे हैं इस साल के एंड में आने वाले हैं और अगले साल के शुरुआत से इसका प्रोडक्शन स्टार्ट होने वाला है और एक साल में वन बिलियन डोसेज बनाने की Johnson and Johnson की कैपेसिटी है। इसके साथ साथ जो हैदराबाद की कंपनी है Biological E, जिसके साथ Johnson and Johnson का एग्रीमेंट हुआ है, इसकी भी कैपेसिटी वन बिलियन डोसेज बनाने की है। तो हैदराबाद में इसके डोसेज बनना स्टार्ट हो सकते हैं। दोस्तों, ये बात हो रही है कि ऑलरेडी एसएसआई में ऑक्सफोर्ड के डोसेज बन रहे हैं, तो क्या है इंडिया को काफ़ी ज़्यादा डोसेज की ज़रूरत रहेगी, तो एक से ज़्यादा मैन्युफैक्चरर्स हमें लगेंगे। तो अगर Biological E भी वैक्सीन बनाती है तो भारतीयों के लिए अच्छा ही होगा, क्योंकि जो डिमांड रहेगी वैक्सीन की काफ़ी ज़्यादा रहेगी और ज़्यादा मैन्युफैक्चरर्स वैक्सीन तैयार करते हैं तभी इंडिया की डिमांड पूरी हो सकती है। अगर आगे चल के ये पता चला कि जो Biological E ने बनाई Johnson and Johnson की वैक्सीन है ये ज़्यादा इफेक्टिव है ऑक्सफोर्ड वैक्सीन से, तो फिर उसको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा आगे के वैक्सीनेशन पे। तो ज़्यादा वैक्सीन कैंडिडेट सक्सेसफुल होना ज़रूरत है, उसमें से जो ज़्यादा इफेक्टिव और सेफ रहेगा बाद में वही इंटरनेशनली और ग्लोबली वैक्सीनेशन के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा आपके मन में कुछ शंका या सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।
अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि मुझे और ऐसे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे और channel doctor More's health tips को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। धन्यवाद।